4/5 और 5/6 ke Madhya तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। ये प्रश्न है। इन दोनों संख्याओं के बीच में हमें तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है। तो सीधे शुरू करते हैं। सबसे पहले इन क्वेश्चंस को करने में जो आपको बात ध्यान रखनी है वो ये है कि जो इसका डिनोमिनेटर है, इसका हर और इसका हर दोनों अलग अलग हैं। पहला काम हमारा ये होना चाहिए कि इनको एक जैसा बनाओ। उसके लिए हम क्या करेंगे देखिए, तो हमें करना है चार बटे पांच और पांच बटे छह ke Madhya हमें निकालनी है तीन परिमेय संख्याएं। अब यहां पर इनको एक जैसा बनाना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, देखो यह है 5 और यह है 6, इनका एलसीएम होता है 30, तो दोनों को हम 30-30 बना सकते हैं। अगर हम इसमें 6 का मल्टीप्लाई करें, यानी इसका गुणा यहां करें और इसका गुणा यहां करें, तो दोनों एक जैसे बन जाएंगे। एक सिंपल तरीका है समझने का, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहां ऊपर नीचे इसका गुणा करेंगे और यहां ऊपर नीचे इसका गुणा करेंगे, तो क्या होगा देखो, ओके यहां तक ठीक है। अच्छा, ये होता है छह चौको चौबीस बटे तीस और ये है पच्चीस बटे तीस। इनके बीच में हमें तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है। अंडरस्टैंड? तो यहां तक क्लियर हो गया। पहला काम हमारा ये हो गया है कि इनके नीचे एक जैसा नंबर आ गया है, यही हमें, ये पहला स्टेप है। अब दूसरा स्टेप देखो, अब क्या करना है, देखो यह है 24, यह है 25, इनके बीच में नंबर फिट करना बड़ा मुश्किल है। तो हम क्या करेंगे, इस गैप को बढ़ाएंगे। अब गैप को बढ़ाते कैसे हैं, तो जितनी परिमेय संख्याएं हमें ज्ञात करनी होती हैं, जितनी, जितने Rational Numbers, परिमेय संख्याएं को इंग्लिश में कहते हैं Rational Numbers, तो जितने रैशनल नंबर हमें ज्ञात करने होते हैं उससे एक बढ़ा के, यानी 3 प्लस 1 होता है 4, तो इससे ऊपर नीचे गुणा करेंगे। ऊपर नीचे मीन्स अंश और हर में गुणा करने पर। तो अब गुणा करने पर क्या होगा देखो, ऊपर नीचे यहां 4 का गुणा करेंगे और यहां भी ऊपर नीचे 4 का गुणा करेंगे, और इसके बीच में अगेन वही हमें कितनी परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है, तीन परिमेय संख्याएं, ठीक है ना। चौबीस चौको छियानबे और ये होता है एक सौ बीस, पच्चीस चौको सौ और ये है एक सौ बीस। ध्यान रखना यहां पे आपको तीन परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी है, इसलिए ऊपर नीचे चार का गुणा किया, उससे एक ज्यादा। अगर दस परिमेय संख्याएं ज्ञात करनी होती तो ऊपर नीचे टेन प्लस वन यानी इलेवन का मल्टीप्लाई करते, ठीक है। यहां पे तीन ज्ञात करनी थी, तीन से एक बढ़ा के यानी चार को ऊपर नीचे गुणा किया। अब इससे क्या फायदा हुआ, गुणा करने से क्या मिला हमें कि इनके बीच जो है अब आप तीन नंबर आराम से फिट कर सकते हैं। देखो 96 है तो ये हो जाएगा 97 upon one twenty, ninety eight upon one twenty and 99 upon one twenty और यह आंसर आ चुका है। आप चाहो तो इसको काट सकते हो, जैसे ये तो कटेगा नहीं, 97 अपॉन वन ट्वेंटी ये कट जाएगा, ये होगा फोर्टी नाइन, दो से कटा फोर्टी नाइन अपॉन सिक्सटी और ये कटेगा आ, तीन से कटेगा ये, तो तैतीस बटे चालीस हो जाएगा, ठीक है। और ये फुल एंड फाइनल आंसर आ गया है। Alright my dear, I hope आपको ये समझ आया होगा। एक क्विकली जल्दी से मैं आपको इसका दूसरा तरीका बता देता हूं जो गलत नहीं है लेकिन कम स्कूल में यूज करते हैं टीचर्स। देखो ये संख्या क्या है, चार बटे पांच क्या होता है, अगर आप भाग देंगे तो आप पाएंगे कि ये जीरो पॉइंट एट होता है, पांच बटे चालीस। अच्छा पांच बटे छह क्या है, अब इसको भाग देंगे तो जीरो पॉइंट छह अठे अड़तालीस ये आया, ठीक है। इसको और आगे करोगे तो ये आ जाएगा, थ्री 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 आता रहेगा। यहां पर ये है। अब एक काम करो, पॉइंट के बराबर यहां एक जैसे नंबर कर दो, तो ये आठ है, हम दो जीरो बढ़ा देंगे, ठीक है ना, इससे फर्क नहीं पड़ता है लेकिन फायदा बड़ा होता है। यहां पर 0.800, 0.833, अब इसके बीच में कितने नंबर आप लिख सकते हैं, 0.801 है, 0.802 है, 0.803 है, 0.804 है, 0.805 है। कितना देखो 800 और 833 के बीच में कितने सारे नंबर आप लिख सकते हैं। ओके, तो ये आपकी नॉलेज के लिए है। एग्जाम में आपके पास क्वेश्चन आएगा तो आपको बिल्कुल ये तरीका अप्लाई करना है, लेकिन ये गलत नहीं है, इट इज नॉट रॉन्ग. और ये मैंने आपकी नॉलेज के लिए, क्योंकि देखो परिमेय संख्या तो पॉइंट में भी होती है, परिमेय संख्या तो ये भी है, और दो संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, मैं आपको बता देता हूं। तो हो सकता है कि किसी और मेथड से आपका आंसर कुछ और आए, लेकिन ऐसा नहीं कि गलत है। तो ये इसका आंसर है। आई होप आपको समझ आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.